आज हम सीताफल, कद्दू या काशीफल, इसे आप किसी भी नाम से बुला सकते हैं या बोलते हैं, बहुत से नाम हैं इसके। आज हम इसकी सब्ज़ी बनाएँगे। तो हम खट्टी मीठी सब्ज़ी बनाएँगे। तो इसका छिलका बहुत पतला है तो और हरे रंग का है, कच्चा छिलका है तो हम छिलके समेत बनाएँगे और इसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत ही हेल्थी सब्ज़ी होती है। और ये मैंने सब काट लिए। अब हम एक कढ़ाई में दो चम्मच सरसों का तेल लेंगे और उसमें हम हींग डालेंगे एक चुटकी। आप हींग अपने हिसाब से कर सकते हैं, अगर आपकी स्ट्रॉन्ग है तो आप कम डालते हैं या आपकी स्ट्रॉन्ग नहीं है तो थोड़ी ज़्यादा भी डाल सकते हैं। मैंने एक चम्मच इसमें सौंफ डाला है और आधा चम्मच मैंने इसमें मेथी दाना डाला है और एक चम्मच मैं इसमें मस्टर्ड सीड सरसों के दाने डाल रही हूँ और इसे हम तड़का लेंगे। जब ये तड़क जाए तो फिर हम इसमें बाकी के मसाले डालेंगे और ये सब्ज़ी खट्टी मीठी बहुत ही टेस्टी लगती है, खाने में बहुत ही टेस्टी और सिंपल इजी रेसिपी है। और इसमें एक चम्मच मैंने कद्दूकस किया हुआ अदरक डाला है और दो चम्मच मैं हरी मिर्च डालूँगी। हरी मिर्च अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, आपको जैसी पसंद हो तीखी सब्ज़ी उतनी हिसाब से बना सकते हैं, मगर ये खट्टी मीठी थोड़ी सी तीखी ऐसी बनेगी। तो इसमें हम दो चम्मच हरी मिर्च डाल रहे हैं। तो अब इन्हें थोड़ा सा पका लेंगे जिससे कि इस मसालों का कच्चापन निकल जाए। तो अब इसमें हम पिसे हुए मसाले डालेंगे। मैंने धनिया पाउडर एक चम्मच, छोटा चम्मच है वो डाला है, और आधा चम्मच हल्दी और एक चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है और इसे एक मिनट पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना, नहीं तो मसाले जल जाएंगे। और इसमें मैं कटा हुआ काशी फल डाल दूँगी और अब इसे अच्छे से मिक्स करूँगी और इसे लो फ्लेम पे मैं पकाऊँगी जब तक कि ये गल ना जाए। और इसे अच्छे से चलाकर और ढककर पकाऊँगी और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और इसमें बहुत ही, और आपको पता है 29 सितंबर को pumpkin डे मनाया जाता है। और अब इसे मैं ढककर पकाने के बाद अब इसे अलट पलट कर दूंगी और इसमें नमक डालूंगी, क्योंकि हमने सब्ज़ी में नमक नहीं डाला था और सब्ज़ी इससे जल्दी गल जाएगी। तो हमने टेस्ट के टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाला है। मैंने एक चम्मच नमक डाला है, छोटा चम्मच है। और इसे ये मैंने आधा किलो pumpkin लिया था काशी फल, और इससे इसमें मैंने आधा चम्मच नमक डाला है और इसे ढककर मैं पाँच छः मिनट तक पकाऊंगी और बीच-बीच में मैं इसे चलाती भी रहूँगी। और फिर इसे ढककर हम पाँच सात मिनट और पकाएँगे और इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं लगेगा। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ गुड़, जो कि मैं दो चम्मच डालूँगी गुड़। ये मैंने कूट के डाला है गुड़ को और अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर लास्ट में हम डालेंगे इसमें अमचूर। मैंने इसमें टमाटर नहीं डाला है और ये बिना लहसुन, प्याज और टमाटर की सब्ज़ी है। और ये हमने एक चम्मच इसमें अमचूर डाल दिया। और ये हमारी सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार है खाने के लिए। और बहुत ही सिंपल इजी रेसिपी है और ये हम पूड़ी पराठे के साथ खाएँगे। और बिल्कुल हलवाई जैसी ये सब्ज़ी बनी है, इसकी खुशबू बहुत ही बढ़िया और बेहतरीन आ रही है और खाने में तो ये बहुत ही टेस्टी है। और ये सब्ज़ी अभी हमारी गल गई है अच्छे से और ये अब खाने के लिए तैयार है। I hope ये आपको पसंद आएगी और ये मैं कस्तूरी मेथी से इसको डाल रही हूँ। मैंने आधा चम्मच कस्तूरी मेथी डाली है और ये सर्व करने के लिए, खाने के लिए तैयार है। I hope ये आपको पसंद आएगी।